मिथुन राशि वालों, जय महाकाल। महाकाल आपकी रक्षा करे। महादेव का आशीर्वाद सदा आप पर बना रहे। महादेव के आशीर्वाद से आपका भाग्य उदय हो, जीवन में सुख समृद्धि सौभाग्य बढ़े, आपका कल्याण हो। मिथुन राशि वालों, सोमवार का दिन 30 मई, सुकर्मा योग, कृतिका नक्षत्र, सुबह सात बजकर बारह मिनट तक आपकी कुंडली में शुक्र और सूर्य का प्रभाव। उसके बाद रोहिणी नक्षत्र का उदय होगा और आपकी कुंडली में चंद्रमा और शुक्र का प्रभाव होगा। मिथुन राशि वालों, आज का दिन शुक्र चंद्रमा सूर्य का प्रभाव, राहु की छाया, शनि मंगल बृहस्पति की दृष्टि। आज का दिन बड़ा खास है, बड़ा शुभ है, क्योंकि आज शनि जयंती है, सोमवती अमावस्या है, सर्वार्थ सिद्धि योग है। अपने जीवन के सारे सपने आज आप पूरा कर सकते हैं, क्योंकि आज शुक्र चंद्रमा सूर्य का प्रभाव, चंद्रमा धन मन और भाग्य का कारक होता है। आज सर्वार्थ सिद्धि योग में अद्भुत संयोग, कई वर्षों के बाद दुर्लभ संयोग, सोमवती अमावस्या और शनि जयंती। शुभ संयोग में अद्भुत लाभ आज आपको प्राप्त हो सकता है। आज शनि जयंती है। यदि आपकी कुंडली में शनि दोष है, यदि आप शनि के कारण परेशान हैं, तो शनिदेव की पूजा से अपने जीवन के संकट को आप दूर कर सकते हैं। कष्ट, दुख, रोग और दोष आपके दूर होंगे और आपके भाग्य में उन्नति का योग बनेगा। मिथुन राशि वालों, आज शुक्र चंद्रमा सूर्य का प्रभाव है। शुक्र जो आपके जीवन में सुख देता है, शुक्र जो आपके जीवन में लाभ की स्थिति बनाता है, शुक्र जो इच्छाओं की पूर्ति करता है, वहीं चंद्रमा धन, मन और भाग्य को आगे बढ़ाता है। सूर्य आपके जीवन में साहस और आपकी स्थिति को मजबूत बनाता है। मिथुन राशि वालों, आज का दिन आपके लिए बेहतर साबित होगा, क्योंकि आज आपकी कुंडली के भाग्य स्थान में शनि का गोचर है। शनि जो आपके भाग्य में बैठा है और आपके कर्म स्थान में बृहस्पति मंगल का गोचर है। वहीं पंचम भाव में केतु का गोचर और लाभ स्थान में राहु शुक्र का गोचर, द्वादश भाव में सूर्य बुध चंद्रमा का गोचर। कार्य क्षेत्र में बड़े बदलाव का योग है, यानी नौकरी व्यापार में स्थिति बदलेगी, आगे बढ़ने का अवसर मिलेगा, आमदनी बढ़ेगी और आपके जीवन में कुछ अच्छे अवसर आपके हाथ लगेंगे। समय बढ़िया है, आपके जीवन में मधुरता, जीवन में प्रेम संबंध भी बढ़ेंगे, विश्वास भी बढ़ेगा और आपके जीवन में लाभ तरक्की का योग भी बनेगा।
मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन भाग्यशाली है, क्योंकि आज सोमवती अमावस्या भी है, शुक्र, चंद्रमा, सूर्य का प्रभाव भी है, साथ ही सुकर्मा योग और सर्वार्थ सिद्धि योग है, शनि जयंती है। यानी आज जीवन में सुख, धन का लाभ, कार्य में सफलता, नौकरी व्यापार में शुभ स्थिति, आज आपके जीवन में लाभ की स्थिति आपकी इच्छाओं की पूर्ति करेगा। आज आपकी लोकप्रियता बढ़ेगी, उन्नति का द्वार खुलेगा, पारिवारिक समस्याओं का समाधान होगा और आपके अंदर उत्साह बढ़ेगा। आज का दिन आपके लिए बड़ा लाभ और समृद्धि भरा दिन होगा, क्योंकि आज तरक्की के नए रास्ते, जीवन की एक नई शुरुआत आपके जीवन में खुशी को बढ़ाएगा, सुख सुविधा देगा, भोग विलास बढ़ेगा, आकर्षण और आपके जीवन में सफलता का योग बनेगा। ग्रहों का गोचर तेजी से आपको सफलता के तरफ लेकर जा रहा है, क्योंकि आपकी कुंडली के लाभ स्थान में शुक्र राहु का गोचर है। लाभ स्थान में जब भी शुक्र राहु के साथ गोचर करता है तो अचानक आपके जीवन में बड़ी तरक्की, कामयाबी आपको प्राप्त होती है। रोहिणी नक्षत्र जीवन में सुख देता है, रोहिणी नक्षत्र सौभाग्य को बढ़ाता है और रोहिणी नक्षत्र दुर्लभ संयोग में बड़ी खुशखबरी भी देता है। आज शनि जयंती है। आज आप शनिदेव की पूजा करें, शनिदेव को तिल चढ़ाएं, हनुमान जी का दर्शन करें। साथ ही साथ शाम के समय शनिदेव को तेल का दीपक जलाएं, आपके लिए बड़ी तरक्की और लाभ का योग बनेगा। आज शनि जयंती के दिन आपके भाग्य भी चमकेंगे और आपके जीवन में जो कष्ट बाधा है वो भी दूर होगी। शनि की बुरी दृष्टि से आपको राहत मिलेगा। शनि जयंती आज आपके लिए बड़ा लाभ लेकर आया है। शनिदेव को प्रसन्न करें, आपके जीवन में बड़े बदलाव और सुख बढ़ेगा। रोहिणी नक्षत्र, मन में अच्छे विचार, मन थोड़ा चंचल होगा पर जीवन में तरक्की अवश्य होगी। अपने लक्ष्य को लेकर आप थोड़े गंभीर भी होंगे। अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए आप मेहनत भी करेंगे। तीस वर्ष की आयु के बाद आपका भाग्योदय निश्चित है, क्योंकि शुक्र के प्रभाव से आपके जीवन में यश, मान सम्मान के साथ सुख बढ़ेगा। आज रोहिणी नक्षत्र में मन की चिंता दूर होगी और आपके लिए तरक्की, समृद्धि का योग बनेगा। रोहिणी नक्षत्र का चार चरण आपको प्रभावित करेगा। प्रथम चरण में मंगल, द्वितीय चरण में शुक्र, तृतीय चरण में बुध और चतुर्थ चरण में चंद्रमा। मंगल के प्रभाव से आप सौभाग्यशाली होंगे।
क्योंकि मंगल और बृहस्पति आपके कर्म स्थान में गोचर कर रहा है। अपने कर्म से धन कमाएंगे, ख्याति प्राप्त करेंगे। अपने कर्म से आपको जीवन में लाभ और सुख की प्राप्ति होगी। द्वितीय चरण शुक्र का होगा। शुक्र जो आपकी कुंडली के लाभ स्थान में राहु के साथ बैठा है। शुक्र के कारण आपके संतान की उन्नति होगी, आप धनवान बनेंगे, ऐश्वर्यशाली जीवन होगा, वैवाहिक संबंध मधुर होंगे, आपके जीवन में सुख, प्यार और स्नेह बढ़ेगा, पारिवारिक जीवन भी बड़ा खुशहाल होगा। तृतीय चरण का बुध जो द्वादश भाव में चंद्रमा और सूर्य के साथ बैठा है, बुध और सूर्य का बुद्धादित्य राजयोग आपके लिए विशेष करके उन्नति का योग बनाएगा और चतुर्थ चरण का चंद्रमा आपको भाग्यशाली बनाएगा, सौंदर्य देगा, सौभाग्य देगा, शुभ लाभ का योग बनाएगा। मिथुन राशि वालों, विस्तार से राशिफल जानने से पहले चलिए जानते हैं आज का शुभ मुहूर्त, ग्रहों की दशा, आज का पंचांग। 30 मई सोमवार का दिन, ज्येष्ठ माह कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि, शनि जयंती, सोमवती अमावस्या और सर्वार्थ सिद्धि योग। सुकर्मा योग में आज शुक्र चंद्रमा सूर्य का प्रभाव, राहु की छाया, शनि मंगल बृहस्पति। आज आपके सपने साकार हो सकते हैं। आज आपके जीवन में लाभ हो सकता है। आज आपके जीवन में सुख और तरक्की की प्राप्ति होगी। आज आपके जीवन में भाग्य का साथ भी मिलेगा, उन्नति का योग है, शुभ समाचार भी आपको प्राप्त होगा। आज आपका स्वाभिमान, आप तेजस्वी भी होंगे, सुख सुविधा का भोग भी करेंगे, पराक्रम भी बढ़ेगा और आपके जीवन में धन दौलत भी बढ़ेगा। आज का दिन आपका जीवन काफ़ी सुखी होगा, आनंद और सुख, सफलता और कामयाबी। आज आप अपने जीवन में खुश भी रहेंगे और सुखद परिणाम आज आपको प्राप्त होगा। मिथुन राशि वालों के लिए शुक्र चंद्रमा सूर्य का प्रभाव जो आपके जीवन से दुख तकलीफ बाधा को दूर करता है, आपके गुड लक को बढ़ाता है। शनि मंगल बृहस्पति आपके जीवन में समृद्धि सौभाग्य लेकर आता है। मिथुन राशि वालों, आज राहु काल सात बजकर आठ मिनट से आठ बजकर इक्यावन मिनट। राहु काल के दौरान किसी भी शुभ काम का श्री गणेश ना करें। पूरब दिशा की तरफ से दिन की शुरुआत ना करें। आपके लिए लकी कलर व्हाइट होगा, लकी नंबर टू होगा। आज विजय मुहूर्त दो बजकर सैंतीस मिनट के बाद आपके लिए सफलता और खुशखबरी भरा समय होगा, जबकि सर्वार्थ सिद्धि योग सुबह सात बजकर बारह मिनट के बाद आपके जीवन में लाभ और तरक्की का योग होगा।
आज का दिन आपके लिए शुभ है, आप भाग्यशाली हैं। मिथुन राशि वालों, महाकाल का दर्शन करें, महादेव की पूजा करें। आज आपकी कुंडली में शुक्र, चंद्रमा, सूरज का प्रभाव आपके जीवन में बड़ी उपलब्धि और तरक्की देगा, आपके जीवन को खुशहाल बनाएगा, समृद्धि और सुख की प्राप्ति होगी। ग्रहों पर आधारित अपने Rashifal के लिए Rashifal को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में किसी भी देवी देवता का नाम लिखें। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे इसी Rashifal कार्यक्रम में। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दें। आपका दिन शुभ हो। जय महाकाल, जय महादेव। ओम नमः शिवाय, ओम नमः।